आज हम बनाएंगे गर्मियों में सबसे ज़्यादा पिए जाने वाला रिफ्रेशिंग, एकदम ठंडा ठंडा और बहुत ज़्यादा टेस्टी milk mango shake, जिसको घर पे बनाना है बहुत ही आसान। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक आम ले लिया है। आम को कट करने से पहले मैंने इसको अच्छे से धो लिया है। जब भी कोई आपको किसी भी फल का जूस बनाना है तो आप उसको सबसे पहले धो लें। तो चलिए अब इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो ये जो डंठल वाला पार्ट है, चाकू से इसको अलग कर लेंगे। अब इसके बाद मैं इसको टुकड़ों में काट लूँगी। पल्प निकालना बहुत ही आसान हो जाता है इस तरीके से। चाहे तो इसका छिलका भी आप उतार सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगी उस तरीके से आम का जो ये पल्प है बहुत ही आसानी से निकल जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने देखिए यहाँ पे तीन हिस्सों में इसको अलग-अलग कट करके ऐसे रख लिया है। तो अब इसके बाद मैं चम्मच लूँगी और चम्मच से इस पल्प को हम आसानी से निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से ऐसे निकल जाता है। तो चलिए इसको ग्राइंड करेंगे हम। तो उसके लिए ले रही हूँ मैं यहाँ पे ग्राइंडर जार। तो जो ये ग्राइंडर जार है इसमें हम सारे पल्प को डालते जाएंगे। mango shake बनाने में हमको जो सबसे ज़्यादा कठिन लगता है वो है आम को छीलना। तो आम को इस तरीके से आसानी से छीलिए और इसका फटाफट से mango shake बना के पीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने सभी पल्प को ऐसे बारी-बारी से निकाल लिया है ग्राइंडर जार में। अब इसमें डाल रही हूँ मैं टेस्ट अकॉर्डिंग तीन छोटे चम्मच चीनी। तो ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि आम हमारा पहले से ही बहुत ज़्यादा मीठा है। अब इसको ढक्कन लगा के हम ग्राइंड करेंगे। अभी मैंने यहाँ पे ना किसी आइस क्यूब को डाला है, ना यहाँ पे मैंने दूध को डाला है। तो चलिए इसको ग्राइंड कर लेते हैं। स्टार्टिंग में ही अगर आप दूध को डाल देते हैं तो उससे क्या होता है कि जो आम के टुकड़े होते हैं वे हमारे mango shake में रह जाते हैं। अगर आपको एकदम क्रीमी milk mango shake बना के पीना है तो स्टार्टिंग में ही इसको ऐसे ही ग्राइंड करें बिना दूध डाले। अगर लगे कि ज़्यादा हमारा ग्राइंडर जार सूखा सूखा सा चल रहा है तो थोड़ा सा इसमें दूध डाल सकते हैं। तो चलिए कुछ ही सेकंड में हमारा यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं ग्राइंड हो चुका है जो हमारा mango का पल्प था। अब इसके बाद डालेंगे हम आइस क्यूब ताकि एकदम ठंडा ठंडा कूल कूल बने हमारा mango shake. अब इसमें डाल रही हूँ मैं डेढ़ ग्लास दूध। अब थोड़े से टेस्ट के लिए डाल देते हैं काजू और इसको दोबारा से ढक्कन लगा के हम फिर से ग्राइंड करेंगे। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है फ्रेंड्स तो आप इसमें दो तीन इलायची भी ऐड कर सकते हैं, हरे वाली जो इलायची आती है। तो लीजिए कुछ ही सेकंड में हमारा बनके तैयार हो गया है milk mango shake.
तो चलिए ढक्कन हटा लेते हैं और देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना ये क्रीमी बनके तैयार हो गया है। एक बार आपको दिखा देती हूँ कि बिल्कुल भी टुकड़े जो आम के हैं वे बिल्कुल भी नहीं हैं हमारे इसमें, एकदम स्मूथ और बहुत ज़्यादा क्रीमी। तो चलिए फटाफट से इसको सर्व कर लेते हैं। तो उसके लिए ले रही हूँ मैं यहाँ पे दो ग्लास। अब इसमें डाल देते हैं ठंडा ठंडा अपना milk mango shake. अगर बहुत ज़्यादा ठंडा milk mango shake पीना है तो आप इसमें थोड़े से आइस क्यूब ग्लास में पहले ही डाल सकते हैं और तब इसमें सर्व कीजिए। तो चलिए अब इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा ऊपर से गार्निश कर देती हूँ कलरफुल टूटी फ्रूटी से, क्योंकि बच्चों की तो फेवरेट होती है टूटी फ्रूटी। अगर आपके पास टूटी फ्रूटी ना हो तो टेंशन मत लीजिए, थोड़े से बारीक कट करके आप आम के टुकड़े को भी ऊपर की साइड सजा सकते हैं। अब मेरे पास यहाँ पे थोड़े से पिस्ता थे तो बारीक चॉप करके मैंने थोड़े से इस पर डाल दिए हैं। अब ऊपर से रख देंगे यहाँ पे काजू के टुकड़े को। और लीजिए फ्रेंड्स, बन के तैयार है हमारा मार्केट जैसा एकदम महँगा, वो भी बहुत ही सस्ते में घर पे ही milk mango shake, जो कि बहुत ही टेस्टी है। तो एक बार इस तरीके से आप milk mango shake बना के ज़रूर पिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.